Hello everyone, welcome to our channel Shweta Study Point. Friends, कैसे हैं आप सभी? आशा करती हूँ कि आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे। फ्रेंड्स, आज का हमारा टॉपिक है ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस। आज के हमारे इस वीडियो में हम Sociology के कुछ बहुत ही इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस के विषय में जानेंगे। फ्रेंड्स, ये क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये अक्सर समाजशास्त्र के क्वेश्चन पेपर में पूछे जाते हैं, तो आप सभी वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत करिएगा, वीडियो को पूरा देखिएगा और वीडियो आपको कैसी लगी मुझे कमेंट बॉक्स के जरिए ज़रूर बताइएगा। फ्रेंड्स, इससे पहले कि मैं वीडियो में आगे बढ़ूँ, मैं आप सभी से यह रिक्वेस्ट करना चाहती हूँ कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, प्लीज़ पहले चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा, जिससे कि आपको मेरी लेटेस्ट वीडियो की अपडेट मिल सके। फ्रेंड्स, चलिए ज़्यादा देर न करते हुए बढ़ते हैं वीडियो की ओर और जानते हैं इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस के विषय में। हमारा पहला क्वेश्चन यह है कि पॉलिटिक्स नामक पुस्तक किसने लिखी है? आपके ऑप्शंस हैं ऑप्शन नंबर वन अरस्तु, option number two Comte, option number three Rousseau, option number four Plato. तो इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर वन अरस्तु। कहने का मतलब यह है कि पॉलिटिक्स नामक पुस्तक अरस्तु ने लिखी है। हमारा दूसरा प्रश्न यह है कि फ्रांस में समाजशास्त्र का पोषण किसने किया? आपके ऑप्शंस हैं option number one Rousseau, Montaigne और गॉस ने, option number two Herbert Spencer और मील ने, ऑप्शन नंबर थ्री रेटजल और मार्क्स ने, ऑप्शन नंबर फोर इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही उत्तर होगा option number one Rousseau, Montaigne और गॉस ने। कहने का मतलब यह है कि फ्रांस में समाजशास्त्र का पोषण रूसो, मांटेन और गॉस ने किया। हमारा अगला प्रश्न यह है कि समाजशास्त्र का अध्ययन सर्वप्रथम कहाँ शुरू हुआ? आपके ऑप्शन है option number one England, option number two Yale विश्वविद्यालय America, option number three Poland में, ऑप्शन नंबर फोर फ्रांस में। तो इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर टू येल विश्वविद्यालय अमेरिका। कहने का मतलब यह है कि समाजशास्त्र का अध्ययन सबसे पहले येल विश्वविद्यालय जो कि अमेरिका में है वहां पर शुरू हुआ था। हमारा अगला प्रश्न यह है कि समाजशास्त्र का अध्ययन किस वर्ष शुरू हुआ? आपके ऑप्शंस हैं ऑप्शन नंबर वन 1836 में, ऑप्शन नंबर टू 1872 में, ऑप्शन नंबर थ्री 1815 में, ऑप्शन नंबर फोर 1831 में। तो इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर वन 1836 में। कहने का मतलब यह है कि समाजशास्त्र का अध्ययन 1836 में शुरू हुआ। हमारा अगला प्रश्न यह है कि औद्योगिक क्रांति में पूर्व यूरोपीय समाज डैश पर आधारित समाज था। दूसरे शब्दों में कहें तो औद्योगिक क्रांति में पूर्व यूरोपीय समाज किस पर आधारित समाज था? आपके ऑप्शंस हैं ऑप्शन नंबर वन कृषि पर, ऑप्शन नंबर टू उद्योग पर, ऑप्शन नंबर थ्री वर्ग पर, या फिर ऑप्शन नंबर फोर इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर वन कृषि पर।
कहने का मतलब यह है कि औद्योगिक क्रांति में पूर्व यूरोपीय समाज कृषि पर आधारित समाज था। हमारा अगला प्रश्न यह है कि औद्योगिक क्रांति के क्या सामाजिक प्रभाव हुए? दूसरे शब्दों में कहें तो जो औद्योगिक क्रांति हुई थी उसके समाज पर क्या प्रभाव पड़े? आपके ऑप्शन है ऑप्शन नंबर वन, छोटे किसानों का अंत हो गया। ऑप्शन नंबर टू, नगरों की ओर जनसंख्या का खिंचाव हुआ। ऑप्शन नंबर थ्री, कारखानों में स्त्रियों और बच्चों का नौकरी करना। ऑप्शन नंबर फोर, ये सभी। तो इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर फोर, ये सभी। कहने का मतलब यह है कि औद्योगिक क्रांति के समाज पर ये सभी प्रभाव पड़े थे। हमारा अगला प्रश्न यह है कि औद्योगिक क्रांति का आर्थिक प्रभाव क्या हुआ? आपके ऑप्शन है ऑप्शन नंबर वन, राष्ट्र में पूंजी वृद्धि। ऑप्शन नंबर टू, औद्योगिक नगरों की स्थापना एवं विकास। ऑप्शन नंबर थ्री, पूंजीपति वर्ग का जन्म। ऑप्शन नंबर फोर, ये सभी। तो इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर फोर, ये सभी। कहने का मतलब यह है कि औद्योगिक क्रांति का आर्थिक क्षेत्र में ये सभी प्रभाव पड़े थे। हमारा अगला प्रश्न यह है कि औद्योगिक क्रांति के राजनीतिक प्रभाव क्या हुए? आपके ऑप्शन हैं ऑप्शन नंबर वन, देश एवं जाति के संगठन में दृढ़ता। ऑप्शन नंबर टू, चार्टिस्ट आंदोलन का जन्म। ऑप्शन नंबर थ्री, नवीन राजनीतिक दर्शन की नींव। ऑप्शन नंबर फोर, ये सभी। तो इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर फोर, ये सभी। कहने का मतलब यह है कि औद्योगिक क्रांति का राजनीतिक क्षेत्र में जो प्रभाव पड़ा था तो वे ये सभी प्रभाव पड़े थे। हमारा अगला प्रश्न यह है कि फ्रांस की क्रांति का प्रमुख कारण क्या था? आपके ऑप्शन है ऑप्शन नंबर वन, निरंकुश राजतंत्र। ऑप्शन नंबर टू, अव्यवस्थित प्रशासन। ऑप्शन नंबर थ्री, राष्ट्रीयता की भावना का अभाव। ऑप्शन नंबर फोर, यह सभी। तो इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर फोर, यह सभी। कहने का मतलब यह है कि फ्रांस की क्रांति का जो कारण था वे ये सभी थे। फ्रांस में जो क्रांति हुई उसके पीछे ये सभी कारण उत्तरदायी थे। हमारा अगला प्रश्न यह है कि फ्रांस का समाज कितने वर्गों में बटा था? आपके ऑप्शन से ऑप्शन नंबर वन तीन वर्गों में, ऑप्शन नंबर टू चार वर्गों में, ऑप्शन नंबर थ्री छह वर्गों में, ऑप्शन नंबर फोर दो वर्गों में। तो इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर वन तीन वर्गों में। कहने का मतलब यह है कि फ्रांस का समाज तीन वर्गों में बटा था। हमारा अगला प्रश्न यह है कि किस वर्ग के लोगों को किसी प्रकार का कोई कर नहीं देना पड़ता था? आपके ऑप्शन हैं ऑप्शन नंबर वन कुलीन वर्ग, ऑप्शन नंबर टू पादरी वर्ग, ऑप्शन नंबर थ्री निम्न वर्ग, ऑप्शन नंबर फोर यह सभी वर्ग। तो इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर टू पादरी वर्ग। कहने का मतलब यह है कि पादरी वर्ग के लोगों को किसी प्रकार का कोई भी कर नहीं देना पड़ता था। हमारा अगला प्रश्न यह है कि फ्रांस के राजमहल का वार्षिक खर्च कितना था?
आपके ऑप्शन हैं ऑप्शन नंबर वन लगभग पंद्रह करोड़ रुपए, ऑप्शन नंबर टू लगभग दस करोड़ रुपए, ऑप्शन नंबर थ्री लगभग सत्रह करोड़ रुपए, ऑप्शन नंबर फोर लगभग बीस करोड़ रुपए। तो इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर वन लगभग पंद्रह करोड़ रुपए। कहने का मतलब यह है कि फ्रांस के राजमहल का वार्षिक खर्च लगभग पंद्रह करोड़ रुपए था। हमारा अगला प्रश्न यह है कि यदि मेरे पास सौ स्वर होते तो मैं सभी स्वरों से स्वतंत्रता देवी की वंदना करता। यह कथन किसका है? आपके ऑप्शन हैं ऑप्शन नंबर वन कॉम्टे का, ऑप्शन नंबर टू दुर्खीम का, ऑप्शन नंबर थ्री पैरेटो का, ऑप्शन नंबर फोर ब्लाब स्टॉक का। तो इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर फोर ब्लाब स्टॉक का। कहने का मतलब यह है कि यह कथन ब्लाब स्टॉक ने कहा है। फ्रेंड्स, ये थी जानकारी समाजशास्त्र के कुछ ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस के विषय में। आपको मेरी वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट बॉक्स के जरिए ज़रूर बताइएगा। आशा करती हूँ कि आपको मेरे द्वारा दी हुई जानकारी पसंद आई होगी। अगर आपको मेरे द्वारा दी हुई ये जानकारी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और साथ ही साथ बेल आइकन को ज़रूर दबाएं जिससे कि आपको मेरी लेटेस्ट वीडियो की अपडेट मिल सके।